दोस्तों, आप तमाम लोग जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी अगर किसी मज़हब की है तो वो क्रिश्चियंस की है, यानी कि ईसाइयों की आबादी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है। उसके बाद अगर कोई है तो वो मुसलमान है। ये बात आप तमाम लोग जानते हैं। एक रिपोर्ट सामने आया है और ये रिपोर्ट काफ़ी चौंकाने वाला है। सोशल मीडिया पे आजकल जम करके वायरल हो रहा है। मेन स्ट्रीम मीडिया भारत की लगातार इस खबर को दिखा रही है। अब उसके पीछे उनकी क्या वजह होगी वो तो वो जाने, लेकिन अभी हम आपको वो खबर बताने वाले हैं। खबर ये है कि पूरी दुनिया में मुसलमान सबसे ज़्यादा हो जाएंगे और मुमकिन है कि आप में से बहुत सारे लोग इसके गवाह बनेंगे। आप देखेंगे कि दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी मुसलमानों की हो गई है। ताज़ा रिपोर्ट्स बताते हैं कि किस तरह से मुसलमानों की आबादी सन 2060 तक, यानी कि अभी 2024 है, आज के लगभग 36 सालों के बाद दुनिया में सबसे बड़ी आबादी मुसलमानों की हो जाएगी। कहाँ रिसर्च हुआ, किसने रिसर्च किया, इसके बारे में आपको बताएंगे और इसके पीछे की वजह बताएंगे कि आखिर ऐसा कैसे हो जाएगा। वैसे तो अगर बात करें कि मुसलमानों के बारे में तो लगभग सत्तावन ऐसे मुल्क हैं जहां पर मुसलमान बहुत ज़्यादा है, यानी कि सत्तावन तो मुस्लिम ममालिक कहे जाते हैं। अब जैसे भारत है, यहाँ पर तो बहुत मुसलमान है, कई सारे मुस्लिम ममालिक जो है इसकी आबादी के सामने में कुछ नहीं है, लेकिन इंडिया एक मुस्लिम कंट्री नहीं है, यानी कि आप इसे मुस्लिम ममालिक के तौर पर नहीं देख सकते हैं, मुस्लिम मुल्क के तौर पर नहीं देख सकते हैं। इसके पीछे की वजह है कि इंडिया एक संवैधानिक मुल्क है, भारत एक सेकुलर मुल्क है, धर्मनिरपेक्ष मुल्क है। यहाँ कोई भी धर्म किसी से ऊपर नीचे नहीं है। यहाँ पर तमाम धर्म के लोग रहते हैं, यहाँ पर तमाम धर्म के लोग रहते हैं, यहाँ पर कोई राष्ट्रीय धर्म नहीं है। हालांकि आप जानते हैं हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र की कुछ लोग बात करते हैं जो कि बेहद उलूल और जुलूल मांग है, इसका कोई मतलब नहीं बनता है जब तक देश में संविधान है। यह अलग बात कि कुछ लोग देश के संविधान को कुचल दे, उसे बर्बाद कर दे, उसे हटा दे, उसे फाड़ दे, उसे फेंक दे, तब जा कर के ऐसा हो सकता है। लेकिन ये मुमकिन नहीं है क्योंकि हिंदुस्तान के करोड़ों ऐसे लोग हैं जिनके दिलों में संविधान भी है और साथ में उनका धर्म भी है। वो समझते हैं कि संविधान कितना ज़रूरी है। आइए खैर देखते हैं कि आखिर इसके पीछे की क्या वजह है और क्या कुछ रिपोर्ट सामने आए हैं। ये देखिए, धार्मिक समूहों के आधार पर प्यू रिसर्च सेंटर की ओर से हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है। किनके द्वारा की गई है? प्यू रिसर्च सेंटर के द्वारा। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक अगली आधी शताब्दी में, अगली आधी शताब्दी में सबसे बड़ा धर्म, सबसे बड़े धर्म के रूप में ईसाई धर्म का दबदबा समाप्त हो जाएगा। यानी कि जो ईसाई धर्म सबसे ऊपर है उससे ऊपर इस्लाम धर्म हो जाएगा आबादी के हिसाब से, है ना। आबादी के हिसाब से क्या होगा कि मुसलमानों की आबादी सबसे ज़्यादा हो जाएगी। ये बात, आ, ये रिपोर्ट जो है वो प्यू रिसर्च सेंटर की ओर से हाल ही में किए गए। रिपोर्ट में बताया गया है कि 2015 से 2060 के बीच मुसलमानों की विश्व भर में जनसंख्या दुगनी गति से बढ़ेगी।
नतीजा, नतीजन 2050 के बाद वह ईसाई धर्म से आगे निकल जाएगी और विश्व भर में सर्वाधिक सर्वाधिक जनसंख्या वाला पहला धर्म बन जाएगा। यकीनन मुसलमानों की आबादी जो है वो एक वक्त में सबसे ज़्यादा हो जाएगी। पूरी दुनिया में मुसलमानों की आबादी बहुत ज़्यादा होगी, ये बात तो आप पहले से भी जानते हैं। आइए देखते हैं। यही नहीं, रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि आने वाले दशकों में दुनिया की आबादी करीब 32 प्रतिशत तक बढ़ सकती है। इसमें मुस्लिम समुदाय के लोगों की संख्या 70 प्रतिशत तक बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। यानी कि एक तरफ आबादी 32 प्रतिशत बढ़ेगी विश्व पटल पे, तो मुसलमानों की आबादी जो है वो लगभग बहत्तर प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत के आसपास जो है वो बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। 2015 में मुसलमानों की जनसंख्या विश्व भर में करीब एक दशमलव आठ अरब थी। उम्मीद जताई जा रही है कि 2060 में यह संख्या बढ़कर तीन अरब हो जाएगी। रिपोर्ट के मुताबिक अगले 45 सालों में विश्व के 10 में से तीन लोग मुसलमान होंगे।